Olympian javelin thrower Arshad Nadeem को थ्रो के लिए नई जदीद तरीन javelin मिल गई। इनके पास अब कार्बन फाइबर की छह महंगी और जदीद javelin है। Arshad Nadeem का कहना है कि मुझे नई javelin का ज़रूर फ़ायदा होगा। तआवुन करने पर सबका शुक्रिया अदा करता हूं। अगर मैं अपना बेहतरीन करता हूं तो ओलंपिक्स में ज़रूर गोल्ड मेडल मिलेगा। Olympian javelin thrower Arshad Nadeem जनूबी अफ्रीका में पाँच हफ्तों की ट्रेनिंग के बाद वतन वापस पहुंच चुके हैं और पंजाब स्टेडियम में इन्होंने ट्रेनिंग का आगाज़ कर दिया है। वो नई javelin के साथ ट्रेनिंग कर रहे हैं। Arshad Nadeem का कहना है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, पीएसबी, पंजाब स्पोर्ट्स और फेडरेशन का मशकूर हूं, जिन्होंने हर मौके पर तआवुन किया और मुझे सपोर्ट किया। फेडरेशन ने कैंप का एहतमाम किया है, जहां मुझे सलमान इकबाल भट्ट बड़ी मेहनत करा रहे हैं। इन्होंने कहा कि जनूबी अफ्रीका में ट्रेनिंग शानदार रही, मुकम्मल रिदम में आ रहा हूं। ओलंपिक से कबल फिनलैंड के इवेंट के लिए भी चार हफ्ते हैं। मैं अगर अपना बेहतरीन करता हूं तो ओलंपिक्स में ज़रूर गोल्ड मेडल हासिल करूंगा। उनका कहना है कि जनूबी अफ्रीका में सर्दी थी और यहाँ शदीद गर्मी है, ट्रेनिंग करना पड़ रही है, लेकिन मेरा मानना है कि जिस एथलीट ने मेहनत करनी हो तो उसके लिए सर्दी गर्मी कुछ नहीं होती। जैसा भी मौसम है खुद को तैयार रखना है, यही एथलीट का काम है। Arshad Nadeem के कोच सलमान इकबाल भट्ट का कहना है कि जनूबी अफ्रीका के कोच की रिपोर्ट मिल चुकी है। इस वक्त Arshad Nadeem की पैंसठ फीसद आउटपुट है, जबकि पैंतीस फीसद पर काम हो रहा है। जून के वस्त तक Arshad Nadeem सौ फीसद तक थ्रू करने में कामयाब होंगे। इन्होंने कहा कि फिनलैंड में सरकर्दा थ्रोअर आ रहे हैं, Arshad Nadeem के लिए अच्छा मुकाबला होगा। जो ट्रेनिंग डिज़ाइन की है वो शेड्यूल के मुताबिक की जा रही है। मैं समझता हूं कि Arshad Nadeem का जो पोटेंशियल और तजर्बा है, इसके मुताबिक वो ओलंपिक मेडल की दौड़ में हैं।